हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल प्सक्राइब के अंदर दोस्तों आज की टिटोरियल के अंदर हम आइजुमेट्रिक वियो में की एक्सराइज करेंगे एक्सराइज नमबर एट ऑटोकाइड के अंदर सो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम स्टार्ट करते हैं इसको ठीक है सबसे पहले हमें कौंट फेस क्रियेट करेंगे ठीक है ज्यादा कन्फियूज नहीं करते हैं सबसे पहले फ्रंट उसके बाद साइट से स्टार्ट करने के लिए स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं इस टीक है सबसे पहले आपके पास क्रश्रासर यंच दाइब काओ गया रीजनी त्रीट भागर इस सबसे पहले आपके पास वर्सार इस टैप काऊँ आई इसमिर एक हां इसको आएक्ट और पे लेफ लेहले अमक्रिय च्रील सॉत करें करें किसे कैंप Plлись के 42 यहां से f5 करके इसके साथ मिला लेंगे and l enter यहां से हम same 72 enter and this point को मिला लेंगे and tr double enter true okay and ellipse लगाएंगे ellipse iso circle center point देखेंगे इसका center point okay f5 से direction change करेंगे f5 and radius होगा मेरे पास वो अब 30 okay अब मेरे को करना क्या है मेरे को यहां से 30 mm line लगाएंगे इसको मैं delete करूँगा सबसे पहले delete okay this is a delete and l enter line जो length होगी मेरे पास वो होगी 30 mm 30 30 के बाद मैं इसको यहां तक लिया होगा then tr double enter इसको भी this is a 24 and may assess go not to clear the tr double enter so we have trim other time and trim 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 and birer double enter trim on this from this okay इसको हम चलीट कर देते हैं and अब क्या करते है हम, लाइन लगाते हैं same as it is, I'll enter, just a minute, I'll enter, यहां से, I5C direction change, okay and इसी को हम, कॉपी करते हैं, c o enter, edges के उपार, then this, just a minute, this side, this on this edge ठीक है ? जो मॉट करते थो रहा सा इस लाइन को हम डिलीट करते है एंद अब इस लाइन इस लाइन इस लाइन को सलेक्ट करके c o enter base point मेरा यह रहेगा इसको कॉपी करेंगो इस पॉंट तक मैं टी आर डबल इंटर इस एक्ट्रा लाइन को डिलेट कर देंगे ठीक है यह create होगा मेरे पास उसके बार मैं क्या करूँगा अब यहां पर यह बोर रहे है कि यहां से कट है ठीक है मैं इस लाइन को डिलीट कर द लाइन चलेगी दिस लाइन फोर्टी टू ठीक है आए फ़ाइव अपसाइट शिक्समा और फ़ाइट से डिलीट कर देंगे ठीक है अब मेरे को क्या करना है मैं को यहां से अलेंट लाइन लेनियो आप यहां से भी ले सकते है या इसका सेंटर भी ले सकते हो एंड अलेंटर center point से f5 direction change और back में जाएगा problem या इसी कोई कोपी कर सकते हो ठीक है then ellipse लेंगे ellipse center point f5 से direction sorry e enter i enter select करेंगे and f5 से direction change और radius होगा मेरे पास bar i am and ok यहां से करने के बाद मेरे को एक line लगाँगा मैं ellipse line this point to this point and tr double enter trim इसको trim कर देता है ठीक है अब next मेरे पास क्या होगा मैं यहां से इस face को create कर दो जो top face है ellipse यहां से f5 से direction change and this is a 36 and this is a 32 sorry 72 this is 36 just a minute ctrl z and image this point ok उसके बाद line enter और यहां से मेरे पास length होगी this is a 72 72 के बाद मैं डाउन में जाओंगा f5 से direction change this is a 6 mm ok back side में जाओंगे 73 mm and upside this is a 125 and just ctrl z this is a 25 and मैं यहां पे आगे छोड़ दूँगा and line enter this point 2 down this point okay tr double enter trim इसको हम delete कर देंगे okay delete करने के बाद यहां से मैं दोबारा line लगा l enter this point से start करेंगे f5 से direction change करेंगे this is a 25 and a 12 and f5 से direction change okay आएंगे this 50 and a l ellipse isocircle and the center में लेके radius होगा मेरे पास 12 mm and this l enter this is a 12 okay इसके बाद हम इसको कोपी करेंगे co enter from this point to this point and this and l enter line यहां से यहां तक हम एक line लगाएंगे and इसी को हम यहां से आगे बडाने and this okay इसको सलेक्ट किया इसको सलेक्ट किया and property click property यहां से हम इसकी layer को चैंज कर देनी okay and tr double enter trim अचिके l enter line लेने के बाद this is a 32 72 okay उसके बाद यहां तक tr double enter trim करेंगे इसको उसके बाद l enter this is a 12 mm just a 12 enter and आप इस पॉइंट को meet कर दें then delete this then l enter आप बाद यहां से वाहतब and move l enter f5 ओद इसको direction change and इसको वहां यहां से थादब and यहां से आप इसको construction line property को सलेक्रकर बाद देक्रण हाँ यहासे layer को हम चाएंज कर गएगो okay color change करना चाहो तो आप color भी चैएंग कर सकते okay select this right click and great property change colour okay and I'll enter यहासे 25 and TR trim let's go copy and okay frame delete करेंगे and this point to this point okay and co copy enter this point ko copy करेंगे enter base point मेरा यह होगा and select this and tr double enter trim and okay अब हम इसके dimensioning start करें ठीक है same as it is यहां से एक बर चर्ट करना है annotation on है and okay select this okay and this to this point value 42 and select this to this point this is six okay and repeat this this point to this point this is art late okay now मैं इसको यहां से देना चाहूँ तो अप यहां से दे सकते इसको just a minute you know from this point to this point and this point to this point and this point to this point this point to this point okay and linear this point to this point just delete it and listening from this point to this point and this point to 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 this to this point this part to this point this part to this okay this part to this part and this part to okay let's go इपड़ा करेंगा, F5C direction change अहां तक, and TR enter okay, TR double enter trim, and dimensioning होगी मेरे पास this point too, and this point okay, just a minute trim, and dimensioning, this point too this point, just 36 okay this point too, this point okay हम यहां कर देता हूँ ठीक है, अब इसको dimensioning का हम सभी कर देते हैं, ठीक है, radius हम leader से देंगे, सबसे पहले 90, जो जो है मेरे पास, उसको select करते हैं, यहां से dimensioning पर click किया, click, and select this, this, and this, enter, यह आपका 90 degree पर होगा, and यह आपका होगा, this is a oblique, select this, enter, this is a 150, okay, यह आपका 150, यह आपका 150, यह आपका 150, and annotation में जाके, click, and this is a enter, this is a 150, just a minute, let's select this, this, and this, enter, this is a 150, okay, and दुबारा फिर, click पर जाएंगे, इसको select किया, इसको select किया, इसको enter किया, 30 degree, okay, and select this, यहां से annotation पर जाएंगे, यहां पर oblique, और यह होगा, मेरे पास, this is a 150, okay, and same as it is, this is 90, यह मेरे पास 90 होगा, and enter, 90, and यह होगा मेरे पास, okay, just a minute, this is a 90 also, यह भी आपका 90 ही होगा, and this is a, select this, this, and I will select object, object को select किया, enter किया, this is a 90, okay, and enter, यह मेरे पास होगा, 30, अब मैं इसको यहां से, इसको select किया, enter किया, this is 30, okay, मेरे पास, okay, इसको center में कर देते हैं, चीक है, अब मेरे को करना क्या है, मेरे को यहां पर radius देनी है, जो मेरे पास यह radius होगी, this is a, r30, r30, okay, इसको select कर किया, यहां से, इसको डिलीट कर लेके, एक मिन, जास तो मनेट, and delete, okay, यहां पर लेके आपते हैं, इसको, annotations, यहां से, यहां, and this, this is a, dia, 24, okay, और उसके बाद मेरे पास, reader में जाके, यहां से, जो यह radius है, this is a, r30, okay, and जो आपकी यह radius है, leader में जाके, and this is a, this is a, r12 mm, okay, and this is also a, 6, okay, and save, ctrl s, save, यहां से आपको यह दिमेंशिंग कर देना चाहो, तो आपको यह यह दिमेंशिंग कर देना चाहो, तो आपको यहां से, इसको भी दे सकते हैं, okay, यहां से, public, इसको select किया, enter किया, this is a, 30, okay, and save, okay, I hope you like this tutorial, so please like, subscribe, and press the bell icon button for new video notification, thank you guys.